अगर देश का प्रधानमंत्री किसी आत्मविश्वास से बोलते हैं कि अगले वर्ष वो फिर लाल किला से बोलेंगे, तो आपके नेता बोलते कि इन्हें अहंकार आ गया है। इसे अहंकार नहीं कहते हैं, इसे आत्मविश्वास कहते हैं। और आत्मविश्वास उसी को होता है जिसने पिछले समय कुछ अच्छा काम किया हो, कर्मठ हो, ईमानदार हो। आत्मविश्वास वहां से आता है और उसी आत्मविश्वास का एक गीत मैं आप तक पहुंचाता हूं। चाहे विपक्षी चीख लें अब जोर जोर से, चाहे विपक्षी चीख लें अब जोर जोर से, या गालियां सुनाएं उन्हें चारों ओर से, होगा कोई ना असर, टूट जाएगी कमर, कमल हिट होगा फिर से जैसे हिट हुई ग़दर। अब हंगामा करना कि कमल हिट होगा फिर से जैसे हिट हुई ग़दर, फिर से चौबीस में, फिर से चौबीस में लहराएंगे तिरंगा मोदी रेड फोर्ट से, फिर से चौबीस में लहराएंगे तिरंगा मोदी रेड फोर्ट से, अरे रेड फोर्ट से, रेड फोर्ट से, जनता फिर से है बैठी तैयार, जीतेंगे मोदी फुल सपोर्ट से। अच्छा, ये जो इनका जो गठबंधन बना है पांडे जी, कैसा है कि देश की ग्रोथ करने इंटरप्ट आए हैं, फैमिली को बचाने सब करप्ट आए हैं, और जेल वालों का बेल वालों के संग फ्यूजन है, ठगी का जाल लिए घूमता गठबंधन है, और बगल में है छुरी और मुंह में तो राम है, ऐसे गठबंधन को अंतिम प्रणाम है। ओ कह के इंडिया, कह के इंडिया, इस इंडिया को बदनाम किया रे, इन्हें पब्लिक, इन्हें पब्लिक ही देगी जवाब, दबा के बटन अपने वोट से, इन्हें पब्लिक ही देगी जवाब, दबा के, दबा के बटन अपने वोट से, हाँ अपने वोट से, फुल सपोर्ट से, फिर से चौबीस में लहराएंगे तिरंगा मोदी रेड फोर्ट से। और इनका देखिए, बीजेपी को मेहनत नहीं करनी है, ये खुद अपने लिए इनफ है। कैसे कि अपने कर्मों से ये भारी मतों से हारेंगे, रोज राहुल की नई हरकतों से हारेंगे, इनके भाषण का डेंट पेंट भी जरूरी है, जनता का एंटरटेनमेंट भी जरूरी है, अखिलेश ममता भी पीएम इनवेट हैं। अब जो लाइन आ रही है उसको संभालना। अखिलेश ममता भी पीएम इनवेट हैं, इस कहानी, इस कहानी में राजा और रानी है कई, माल सबका, माल सबका उठाया जाएगा बीजेपी वाले ट्रांसपोर्ट से, अरे ट्रांसपोर्ट से, सीबीआई कोर्ट से, फिर से 24 में लहराएँगे तिरंगा Modi. Thank you, thank you, thank you, thank you.
मैंने आ, मैंने शुरुआत में ही कहा था कि आज गौरव जी कभी नहीं, गौरव जी नेताजी लग रहे हैं, और ये लपेट किसको रहे हैं पता नहीं, लेकिन ये सच्चाई है कि आत्मविश्वास और अहंकार में पतली लाइन है। प्रधानमंत्री जी ने लाल किले के प्राचीर से बोला कि मैं फिर अगली बार फहराऊंगा, तो हम तो कहते हैं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा आप जरूर झंडा फहराएंगे, लेकिन वो झंडा अपने घर पे फहराएंगे। और क्यों फहराएंगे? क्योंकि भाजपा के साथी भी आपका साथ देने की स्थिति में उस समय नहीं रहेंगे। उनके साथ भी जो चीटिंग कर रहे हैं, उनके साथ भी जिस तरह सीबीआई ईडी का दुरुपयोग करके उनकी आवाज़ को बंद करने का प्रयास कर रहे हैं, वो भी ये ताक पे है, समय की बात है।
आपने कहा एंजॉय करने का समय, मैं कविता सुनाता हूं, एंजॉय करिए आप सब।
तो उधर बोल,
किधर?
वो अपने आदमी।
अरे अद्भुत आदमी, तो एंजॉय अपने आदमी को ही कराएंगे ना हमसे। हाँ, पिछले काफी समय से, पिछले काफी समय से ना congress की तरफ से कोई ऐसा बयान, कोई ऐसी शब्दावली नहीं आ रही थी जिस पे आपत्ति की जा सके। तो मुझे ताज्जुब ये हुआ कि भाई congress में सब ठीक ठाक तो है कि नहीं है, लेकिन अपनी परंपरा का निर्वहन करते हुए congress की तरफ से एक बयान आ गया जिसमें बीजेपी के सपोर्टर्स और वोटर्स को राक्षस कह दिया गया और शाप दे दिया गया। तब ये कविता सुनो आप, क्यों कहा होगा, तब सुनाता हूं, आनंद लीजिए। congress के नेता भाजपा के वोटर्स को राक्षसी प्रवृत्ति का इसलिए बता गए क्योंकि ये सारे वोटर्स आधी से ज्यादा congress को खा गए। आधी से ज्यादा congress को खा गए और आपकी कही बात से अगर ये आहत हो जाएंगे तो बची खुची congress 24 में खा जाएंगे। ऊट पटांग बयान तो दे पार्टी और इल्जाम वोट देने वालों पर, ये तो वही बात हो गई कि घोड़े की बला तबेले के सर, घोड़े की बला तबेले के सर।
बढ़िया बढ़िया।
लेकिन congress भी क्या करे, आदत में ही है गड़बड़ झाला, मोहब्बत की दुकान खोलकर दे रहे हैं श्राप, मतलब यहां भी घोटाला।
मतलब मतलब यहाँ भी घोटाला चुनाव नजदीक है, मत लाइए बयानों में अशुद्धि, कहीं इलेक्शन के बाद कहावत न बदल जाए, विनाश काले congress बुद्धि।
बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद।
कवि जी, हमारे नेता ने कौन राक्षस और कौन राक्षसी प्रवृत्ति का है इस पर चर्चा की, और क्योंकि आप ही की शैली में कुछ पंक्तियां मैं भी लिख कर लाया हूं।
जी,
मुझे पता था कि ये चीज आएगी। बहन बेटियों पे अत्याचार किया, मानवता को जिसने शर्मसार किया, दंगे भड़के हथियार चले, आग लगी घर बार जले, जिन सबने ये कुकृत किया, जिन सबने उनका साथ दिया, उन्हीं को राक्षस कहा है। सुरजेवाला जी ने सच कहने को मुंह खोला है। हिंसा को है भड़काता जो, उनके संरक्षक दाता जो, वो सारे मन के काले हैं, राक्षसी प्रवृत्ति वाले हैं। राक्षसी कोई, राक्षस कोई जिसके पास सींग होता है वो राक्षस नहीं होता। राक्षस एक प्रवृत्ति है, और वो प्रवृत्ति जिस तरह मेवात से मणिपुर तक की जो घटनाएं हो रही है, इस पर भी यदि कोई वाह-वाह कर रहा है, महिलाओं को निर्वस्त्र करके घुमाया जा रहा हो, इस पर भी मौन लोग रहा, रह रहा हो और उसका भी कोई समर्थन कर रहा हो, तो मुझे लगता है कि उस व्यक्ति को राक्षस कहने में और उसकी प्रवृत्ति को राक्षसी प्रवृत्ति कहने में मुझे थोड़ी भी कोई हिचक नहीं है। और ऐसे लोग, congress पार्टी स्पष्ट कहती है कि ऐसे लोग भाजपाई वोटर ही बने, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, और भाजपा के जो भक्त हैं वही ये काम कर रहे हैं।
मैं अजय भाई की बात को जनता तक केवल जाए कि ये कह रहे हैं बीजेपी के जितने वोटर हैं वो सब राक्षस हैं, ठीक है, तो राक्षस है तो आपको 24 में इसका जवाब मिलेगा। मैं इसका आपको जवाब नहीं देना चाहता हूं। और बार बार आप मेवात लाते हैं, मेवात में वीडियो है, आपके समर्थक जो आपके कुछ ज्यादा बचे नहीं है, वैसे वोटर जो बचे हैं वही पत्थरबाजी करते हुए दिख रहे हैं।
अभी क्या एक भाषण राहुल जी का बड़ा वायरल हुआ, एक क्या तो सारे हो जाते हैं उनके तो। <laughs> तो, तो उनके भाषण पे congress का एक रिएक्ट आता हर बार, और congress का ही आता और देश में से किसी का नहीं आता, तो उस पर एक छंद है, पहले congress पे देखेगा। मैं राजस्थान से बात शुरू करता हूं, फिर बाद में क्या होता है कि राजस्थान में तेजी से खाली हो रही congress, छोड़ते सदस्यों ने जीत की नींव हिला दी, छोड़ते सदस्यों ने जीत की नींव हिला दी। भाजपा हराने की चाह में congress ने शौक से, भाजपा हराने की चाह में congress ने शौक से अपनी छोड़ के सबकी उम्मीदें जगा दी, अपनी छोड़ के सबकी उम्मीदें जगा दी। टमाटर भी सस्ते हो रहे हैं तेजी से बोलो, टमाटर भी सस्ते हो रहे हैं तेजी से बोलो। इस मुद्दे की भी भाजपा ने बैंड बजा दी, इस मुद्दे की भी भाजपा ने बैंड बजा दी। राहुल के भाषण से सिर्फ congress ही बोलते हैं, राहुल के भाषण से सिर्फ congress ही बोलते हैं, आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी।
आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी।
आग लगा दी इसने।
और कोई नहीं बोलता।
बहुत अच्छे।
एक इंग्लिश सीरियल का मीम फंसाता हूं, इंग्लिश सीरियल का मीम बड़ा वायरल हुआ, वो फंसाता हूं। देखिए यहां पर क्या चल रहा है, एक गठबंधन को लेकर है कि यूं ही ना कह रहा है गठबंधन हारेगा सभी, यूं ही ना कह रहे गठबंधन हारेगा सभी, सारे तो राजा हैं, कैसे जीतोगे चुनावी चेस।
हाँ। हाँ।
सारी ना ऊंट है ना घोड़ा है ना कोई नहीं है, सारी राजा हैं, सारे ही तो राजा हैं, कैसे जीतोगे चुनावी चेस। अभी तो शुरू होगी आपस में टांग खिंचाई, अभी तो शुरू होगी आपस में टांग खिंचाई, कोई जीत नहीं ना देवेगा किसी को रेस। आतंक प्रेम गुंडों से लगाओ सेना पे सवाल, जरा बोलिए कितने हैं टोटल फ्लोलेस, जरा बोलिए कितने हैं टोटल फ्लोलेस। आत्ममुग्धता, आत्ममुग्धता का मतलब पता है? आत्ममुग्धता में सभी बोल रहे हैं शीशा देख के, सारे गठबंधन में इतने नेता हैं सब क्या बोल रहे हैं, आत्ममुग्धता में सभी बोल रहे हैं शीशा देख के, ओ my God I am gorgeous, और कोई नहीं बोल रहा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
अब वो सुना है, वो अब वो सुना, दिल्ली की सीटों को लेके ही बात फंस गई।
नहीं नहीं, दिल्ली को लेकर नहीं फंसी है, ना देश को लेकर फंसी है। अब फंसने वाली स्थिति नहीं है। जनता फंसी हुई थी, जनता समझ गई है इन लोगों के चाल को और मोदी जी के जो षड्यंत्र और साजिश को।
आप उलझे हुए नहीं है उसमें।
देश में नहीं, देखिए, गठबंधन के को लेकर के ये बात सच है कि हम कई दलों के लोग एक साथ मिले हैं, कार्यकर्ता के लेवल पर धीरे धीरे वो भी बातचीत हो रही है। जनता जो जो आपने कहा कई राजा हैं, ये बात आपने सही कहा, इतना राजा हमारे पास है तो वहाँ तो राजा ही नहीं है, वहाँ तो फकीर के सामने सारे झुके हुए मंत्री संतरी नेता अभिनेता वक्ता प्रवक्ता सब के सब जो हैं दंडवत हैं। कम से कम लोकतंत्र में नहीं नहीं, उन्होंने कहा राजा, मैंने कहा उनकी बात कर रहा हूँ, जो आपके कवि जी ने बात रखी है उस पर मैंने कहा कि इतने
तो राजाओं राजाओं का तो टाइम ही चला गया।
बहुत बढ़िया,
लोग हैं जिन जो जनता के दिलों के राजा हैं, चाहे वो ममता बनर्जी हों, चाहे वो स्टालिन हों, चाहे वो आपके केजरीवाल साहब हों, ये सब अपने अपने राज्यों में इतनी बहुमत उन लोगों को मिली है तो जनता के दिलों पर राज तो करते हैं।
वाह वाह।